नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल पर। और आज हम लोग बातचीत करने जा रहे हैं कि ठंड के दौरान फटी हुई होठ को कैसे ठीक करें। तो ऐसा देखा जाता है कि ठंड जैसे शुरू होती है हमारी होठें फटनी शुरू हो जाती है। तो ज़रूरी होता है कि उस होठ को हम लोग चाहे Vaseline लगा के या बाज़ार में बहुत सारी चीज़ें लगाकर हम लोग उस होठ को ठीक करना शुरू करते हैं। लेकिन इसके कुछ हानिकारक प्रभाव भी होते हैं। लेकिन आज मैं दादी माँ के नुस्खे के अनुसार कुछ चीज़ें बताने जा रहा हूँ जिससे आपकी फटी हुई होठ तुरंत ठीक हो जाएगी। इसके दो तीन उपाय हैं, उन दो तीन उपाय को मैं बताने जा रहा हूँ। सबसे पहला उपाय है कि आप लोग गुलाब की पंखुड़ियाँ से ये होठ की फटने वाली बीमारी को ठीक कर सकते हैं। गुलाब में मौजूद रस त्वचा में आई पोषक तत्वों की कमी की पूर्ति करता है। इसके प्रयोग से फटे होठों को आसानी से ठीक किया जा सकता है। इसके लिए गुलाब की पंखुड़ियों को अच्छे से धो लें। इसके बाद कुछ घंटों के लिए उन्हें दूध में डुबो कर रखें। आप चाहें तो इन्हें ग्लिसरीन यानी कि शहद में भी डुबा सकते हैं। इसके बाद इन पंखुड़ियों को मैश कर दें, यानी कि इन पंखुड़ियों के अपने हाथों से उसको गाढ़ा बना दें। जिस तरह आप लोग आटा गूंथते हैं उस तरह से उसको पंखुड़ियों को उसमें गूंथ दें और एक गाढ़ा पेस्ट तैयार कर लें। अब दिन में कम से कम दो या तीन बार इस पेस्ट को अपने होठों पे लगाएं। रात को सोने से पहले भी इस पेस्ट को लगाएं। इससे आपको तीन या चार दिन के अंदर आपका जो होठ फट रहा है वो ठीक हो जाएगा। और दूसरा है कि हो सकता है कि आप लोग के घर में हमारी देसी घी जो हम लोग घरों में निकालते हैं वो घी होगा। इससे भी सबसे अच्छा इलाज माना जाता है फटे हुए होठों की। तो दूध की मलाई में जो मौजूद वसा होती है उससे आपको होठों को प्राकृतिक रूप से मॉइस्चराइज करता है। इसके लिए ताज़े दूध की मलाई अपने होठों पर लगाएं और 10 मिनट तक उसे रहने दें। इसके बाद रुई को गुनगुने पानी में भिगोकर उस मलाई को साफ कर दें। इस विधि का लगातार प्रयोग करने से आपके होठ ठीक हो जाएंगे। ये जो उपाय हैं घी के द्वारा, ये उपाय बहुत ही सरल है, आप लोग के घरों में ये उपलब्ध होगा, इससे आप ठीक कर सकते हैं। और तीसरे तरह का जो मैं उपाय बताने जा रहा हूँ वो उपाय है कि गुलाब जल और तुलसी का प्रयोग कर भी आप अपने होठों को ठीक कर सकते हैं। गुलाब जल के गुण होठों की त्वचा की मुलायम बनाते हैं, जबकि तुलसी उसमें मौजूद बैक्टीरिया को समाप्त करती है। इसके लिए एक पात्र में दो चम्मच गुलाब जल डालें और उसमें तुलसी के आठ दस पत्ते को डाल दें और 10 से 15 मिनट के लिए उसे छोड़ दें। अब इसे अपने होठों पर लगाएं। दिन में कम से कम तीन से चार बार लगाएं और इससे आपके फटे हुए होठ ठीक हो जाएंगे। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।